How to fix Facebook, please check your internet connection and try again problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों बेसिकली आजकल जो है हमें Facebook में इस तरह का जो एरर है वो देखने को मिल रहा है। ठीक है, हम दोस्तों जब भी अपने Facebook को ओपन करते हैं और Facebook का जो टाइमलाइन है उसको स्क्रॉल करते हैं तो उस वक्त दोस्तों हम इस तरह का जो है एरर देखने को मिल जाते हैं एंड then हमारा जो पेजेस रहते हैं वो बिल्कुल ब्लैंक रहते हैं। ठीक है, अभी दोस्तों अगर आपको भी इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इशू जो है फेस करना पड़ रहा है तो आज के इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। मैं आपको शो करके बताऊंगा कैसे आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने चैनल को जो है सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक आपको मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या होगा, सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर कुछ रीजन जो है वो बता देता हूँ। मान लीजिए दोस्तों आपका नेट कनेक्शन ऑन है काफ़ी देर से और आपने उसको यूज़ नहीं किया है, तो बैकग्राउंड पे दोस्तों कभी कभार जो है डेटा कनेक्शन बंद हो जाते हैं, तो उसके वजह से भी प्रॉब्लम आते हैं। साथ ही साथ दोस्तों ऐप बग वजह से भी प्रॉब्लम आते हैं। तो डेटा कनेक्शन, नेटवर्क प्रॉब्लम या फिर ऐप की वजह से ये प्रॉब्लम आ जाते हैं Facebook के अंदर पे। तो आप सिंपली दोस्तों यहाँ पर जो भी मैं आपको सॉल्यूशन बताऊँगा उसको फॉलो कर लेना। सबसे पहले तो दोस्तों आपको क्या करना है, डेटा कनेक्शन को सॉल्व करना है। अपने सेटिंग को ओपन कीजिए and dual SIM and mobile network पर जाके मोबाइल डेटा को एक बार बंद करके ऑन कीजिए। अपना सिम को सेलेक्ट कीजिए और उसके बाद प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप पर जाके फोर जी, थ्री जी उसमें आपको नेटवर्क स्विच करना है। तो इससे क्या होगा, आपके एरिया में अगर फोर जी अच्छे से काम करे तो फोर जी यूज़ कीजिए, अगर थ्री जी अच्छे से काम करे तो थ्री जी यूज़ कीजिए। ठीक है, इस तरीके से दोस्तों आपको नेटवर्क जो है स्विच करना है। <clears throat> उसके बाद एक बार मोबाइल को रिस्टार्ट कर दीजिए एंड then दोस्तों चेक करके देखें आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है network problem, network connection fix कर सकते हैं। अगर नेटवर्क में अभी भी प्रॉब्लम आते हैं तो सिम कार्ड को इजेक्ट करके री इंसर्ट करके देखिए, तो उससे भी आपका काम बन जाएगा। बाय एनी चांस दोस्तों मान लीजिए आपका जो प्रॉब्लम है सॉल्व नहीं होते, डेटा कनेक्शन सॉल्व हो जाते हैं, लेकिन अभी भी आपको Facebook में यह प्रॉब्लम आ रहा है, तो दोस्तों आप जाइए अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाके दोस्तों आपको यहाँ पे जो है सर्च करना है Facebook एंड then Facebook को अपडेट कर देना है। Facebook अपडेट जैसे ही होगा मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट करके उसको दोबारा से रीचेक करके देखिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए। सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है, लेकिन मान लीजिए इसके बाद भी अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो फिर आप क्या कर सकते हैं। नेक्स्ट सॉल्यूशन को दोस्तों फॉलो करना होगा। उसके लिए आप सेटिंग को ओपन कीजिए, स्क्रॉल डाउन करके ऐप मैनेजमेंट पर जाइए।
ऐप मैनेजमेंट, मैनेज ऐप या फिर इंस्टॉल ऐप करके आपको ऑप्शन जो है यहाँ पर मिल जाएगा। एंड देन दोस्तों आपको Facebook ओपन कर लेना है। एंड then Facebook open करने के बाद फोर्स स्टॉप कर देना है। फोर्स स्टॉप करके दोस्तों आप जो है स्टोरेज यूजेस पर जाइए, क्लियर डेटा कर दीजिए। डेटा क्लियर करने के बाद दोस्तों आप सिंपली जाइए परमिशन सेटिंग पर और सारे परमिशंस अलाउ कर दीजिए। सारे परमिशन अलाउ करने के बाद दोस्तों डेटा यूजेस पर जाइए और नेटवर्क परमिशन, ठीक है, इसको आप अलाउ कर दीजिए। यहाँ पे वाईफाई एंड मोबाइल डेटा है तो उसको अलाउ कर दीजिए एंड आप बैक कर दीजिए, मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए और चेक करके देखिए आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है Facebook के ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर आपको प्रॉब्लम आते हैं तो आप सिंपली इस सॉल्यूशन को अपने मोबाइल पे कर लीजिए। आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.